Hello my dear students, welcome back to one more class. आज के इस क्लास में हम amines चैप्टर का थर्ड lecture स्टार्ट करने वाले हैं। थर्ड lecture में मैं आपको समझाने वाली हूँ basic character of amines. So ये बेसिक कैरेक्टर जो है हम जो स्टडी करने वाले हैं ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे amines चैप्टर का, right. So basic character of amines हम अभी स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि amines जो है ये बेसिक इनको कंसिडर क्यों किया जाता है। तो फॉर्मूला हमें पता है amines का। amines का फॉर्मूला क्या होता है, R N H two. Primary amines के बारे में ही हम यहाँ बात करेंगे और उसके बाद में हम बात करेंगे कि एलिफैटिक और बाकी सभी एरोमेटिक amines किस तरीके से बेसिक कैरेक्टर के ऊपर वर्क करते हैं। तो जैसे कि ये नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन के ऊपर क्या है, एक लोन पेयर है और ये क्या कर सकता है, नाइट्रोजन जो है किसी ना किसी को लोन पेयर जो है अपनी डोनेट कर सकता है। अब, अब अगर इसने लोन पेयर डोनेट कर दी है, लोन इलेक्ट्रॉन्स और लोन पेयर मैं कहूँगी, लोन इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा लोन पेयर जो है ये किसी ना किसी को डोनेट कर सकता है और इसीलिए इसको जब भी कोई किसी को इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है मतलब उसको कहा जाता है लुईस बेस, राइट। क्या कहते हैं हम उसको, लुईस बेस कहते हैं। तो अभी हम इसको बेसिक कैरेक्टर को समझने के लिए एक और रिएक्शन देख लेते हैं जिसमें हम ये देखेंगे कि ये जो, अ, R N H two group होता है, तो इट मीन्स amines को जब आप वाटर में डिसॉल्व करोगे तब क्या होगा। देखो जैसे ही amines को हम वाटर में डिसॉल्व करने की कोशिश करते हैं तो उस वक्त पे क्या होता है, यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो ये लोन पेयर जो है, ठीक है, इससे क्या होता है आर एन एच थ्री, यहाँ पर टू है, एक हाइड्रोजन जो है ये लोन पेयर के साथ में यहाँ अटैच हो जाएगा और ये बन जाएगा आर एन एच थ्री और यहाँ पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। ये हमारा एक प्रोडक्ट बना और साथ में ही ये बेसिक आयंस को रिलीज कर देता है और इसीलिए भी हम कहते हैं amines का बेसिक कैरेक्टर जो है वो एक्सप्लेन कर सकते हैं हम, क्योंकि ओ एच निगेटिव जो है यहाँ पर रिलीज कर दिया है। चलिए अब अगर मैं लॉ ऑफ इक्विलिब्रियम लगाऊं इसमें, तो मैं सिंपल सा अगर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट अगर मुझे निकालना है इसमें से, तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हम कैसे निकालते हैं, हम निकालते हैं concentration of product, concentration of product, अ, जितने भी प्रोडक्ट्स हैं हमारे अपॉन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट आ जाता है। क्या आता है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। तो हमने यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट दे दिया है। जैसे कि हमने वाटर यूज़ किया है एज अ सॉल्वेंट, तो हम क्या करते हैं इसको वाटर में, इस वाटर के कांस्टेंट को इसमें, अ, क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं। उसके बाद में हमारे पास में ये कॉन्सेंट्रेशन बचता है और वो होता है प्रोडक्ट और रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन। जब आप वाटर के, वाटर के, अ, जब यहाँ पर आप इस इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ में वाटर को जब इन्वॉल्व करते हो तो इसे हम कहते हैं के ए। के ए फॉर, अ, क्या होता है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ऑफ एसिड, और जैसे कि ये बेस है इसलिए मैं यहाँ पर यूज करूंगी के बी। तो इस कांस्टेंट को हम, अ, कह सकते हैं के बी। तो के बी मतलब हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, concentration of product upon concentration of reactant. अब ये बेसिक कैरेक्टर से कैसे रिलेट करता है वो मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। अब देखो केबी की जनरली, केबी को हम जनरली किसके फॉर्म में एक्सप्रेस पर करते हैं, हम केबी को जनरली, अ, एक्सप्रेस करते हैं in the form of P K B.
तो पी के बी मतलब क्या होगा, माइनस लॉग ऑफ के बी। क्या होगा ये, माइनस लॉग ऑफ के बी। तो किसी भी बेस की कि कौन सा स्ट्रॉन्गर बेस है, कौन सा वीकर बेस है, ये सब कौन डिसाइड करता है, ये सब डिसाइड करता है वैल्यू ऑफ के बी। ठीक है, अगर के बी की वैल्यू ज़्यादा है, के बी की वैल्यू ज़्यादा है तो उस बेस को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस कंसिडर किया जाता है। और पी के बी हम कहें, हम यहाँ लिख भी सकते हैं, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर देखो, हम ये लिखेंगे more the value of, more the value of K B. अगर के बी की वैल्यू ज़्यादा आती है, यहाँ पर ये जो के बी की वैल्यू आ रही है, अगर ये के बी की वैल्यू ज़्यादा आती है, या फिर और देखो और मैंने अलग से लिख लिया है, और less the value, less the value of P K B, अगर पी के बी की वैल्यू कम है तो इन दोनों सिचुएशन में हम क्या मानते हैं, स्ट्रॉन्गर इज द बेस। हम क्या मानते हैं, स्ट्रॉन्गर इज द बेस। तो amines जो है बेसिक कैरेक्टर, सिर्फ amines का ही नहीं, जब भी हम किसी का बेसिक कैरेक्टर स्टडी करते हैं तो हम जनरली केबी की ही वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, और ये हम चैप्टर जो है हमारा केमिकल इक्विलिब्रियम उसमें हम ये स्टडी करते हैं, राइट। तो अब देखो ये तो हो गया हमारा वैल्यू कि अगर हम केबी की वैल्यू, पी केबी की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं और उसी के बेसिस पे हम डिसाइड करते हैं कि वहाँ पर जो है, अ, प्रॉपर तरीके से, अ, इसका वैल्यू निकाली है या फिर नहीं निकाली। तो इस बेसिस पे हम कुछ जनरलाइजेशन कर सकते हैं, और वो क्या जनरलाइजेशन है वो वन बाय वन मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन भी करते चलूँगी। सो फर्स्ट हमने जनरलाइजेशन ये किया है कि जो हमारे एलिफैटिक amines जो होते हैं, क्या होते हैं, aliphatic amines, this aliphatic amines are stronger bases. हम एलिफैटिक amines को क्या कहते हैं, aliphatic amines are stronger bases than ammonia. Ammonia हमने ये कहा कि हमारे एलिफैटिक amines जो होते हैं ये स्ट्रॉन्गर बेस होते हैं अमोनिया के कंपैरिजन में। किस तरीके से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, देखो मैं एक एग्जांपल लेती हूँ और एक्सप्लेनेशन देती हूँ। अब देखो अगर मुझे एन एच थ्री लिखना है तो मैं इस तरीके से हमने लिख लिया है, तो ये बन गया हमारा एन एच थ्री जिसकी नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा अमोनिया। अब हम एक एलिफैटिक अमाइन ले लेते हैं। एलिफैटिक अमाइन मतलब हो गया यहाँ पर open chain amine, R N H two ही मैंने लिया और यहाँ पर भी देखो नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन है, इनकी कोई लाइक इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग टेंडेंसी या फिर इलेक्ट्रॉन गेनिंग टेंडेंसी नहीं होती है। बट यहाँ पर जो अल्काइल ग्रुप अटैच्ड है, इस अल्काइल ग्रुप का नेचर जो होता है वो होता है प्लस आई इफेक्ट। कौन सा होता है इसमें? प्लस आई इफेक्ट होता है। प्लस आई इफेक्ट मतलब होता है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग टेंडेंसी। क्या होता है इसका? इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग टेंडेंसी।
Electron releasing tendency होती है इसकी, तो ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन्स ये रिलीज करेगा, ये जो है ना अल्काइल ग्रुप जो है इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करेगा और जिसकी वजह से यहाँ पर नाइट्रोजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाती है। तो क्या होता है यहाँ पे, electron density, electron density increases, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाती है। और अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हुई, ठीक है, अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहां पर इंक्रीज हुई तो उसको इलेक्ट्रॉन पेयर देने में ज़्यादा आसानी होगी, ठीक है। तो हमने क्या देखा, हमने ये कहा है कि एलिफैटिक amines ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बेसिस होते हैं एज कंपेयर्ड टू अमोनिया, और ये हमने एक्सप्लेन किस बेसिस पे किया, on the basis of electron, uh, releasing tendency of alkyl group, ठीक है। तो अब इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग टेंडेंसी है तो क्या होगा, वहां पर क्राउडिंग बढ़ेगी, अगर क्राउडिंग बढ़ेगी तो वहां पर क्या होगा, अ, इलेक्ट्रॉन्स को निकालना थोड़ा सा इजी हो जाएगा, ठीक है। बट इस सिचुएशन में, अमोनिया के सिचुएशन में ऐसा कुछ भी नहीं होता है, राइट, ऐसा कुछ भी नहीं होता है कि भाई क्योंकि इनके टेंडेंसी नहीं होती तो यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा नहीं होती। और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की बात अगर हम दोनों में कंपैरिजन करें तो एलिफैटिक amines में हम कहेंगे, अ, कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अल्काइल ग्रुप की वजह से बढ़ जाती है, और अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई तो उस इलेक्ट्रॉन को निकालना थोड़ा सा इजी हो जाएगा, और जैस-, जैसे ही वो डोनेट करेगा वन लोन पेयर, उसको बेसिक नेचर जो है वो कंसिडर कर दिया जाएगा। इसी के साथ में हम ये भी देखते हैं कि जो हमारा सेकेंड जनरलाइजेशन भी हम कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं सेकेंड जनरलाइजेशन? देखो हम सेकेंड जनरलाइजेशन ये कहेंगे कि ये जो एनिलीन जो होता है, एनिलीन, एनिलीन क्या होता है, aniline is weaker base than, aniline is weaker base than ammonia. उसके बाद में हम स्पेसिफिकली हम एरोमेटिक, अ, compounds के बारे में भी पढ़ेंगे। अब देखो aniline is weaker base than ammonia कैसे होगा, फिर से अगर हम बत-, बात करें अमोनिया की तो देखो यहाँ पर ये इस तरीके से स्ट्रक्चर है। अब अगर हम एनिलीन की बात करें, देखो अगर हम एनिलीन में क्या होता है, इस तरीके से, अ, यहाँ पर ये एन हो गया जिसके पास में एक लोन पेयर है और ये बन जाएगा एन एच टू। तो अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये जो लोन पेयर है, this lone pair is involve, involve in resonance. ये लोन पेयर क्या है, रेजोनेंस में इन्वॉल्व रहती है, और ये लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व रहने की वजह से वो इलेक्ट्रॉन पेयर इजीली डोनेट नहीं करते हैं। देखो आप जो लोग भी देख रहे हैं बेटा, आप अपने अपने नोट्स कॉपी में ध्यान से लिख के रखिए, या तो फिर मेरा जब भी आप lecture देखें तब साथ में अपनी NCERT भी रखिए। जब ये दोनों चीज़ें आप सामने रखेंगे तब आपको थोड़ा सा समझने में ईजी होगा, क्योंकि मैं NCERT बेस्ड पूरा अच्छे से समझाती हूँ, राइट। तो अब देखो ये एनिलीन जो है, तो हमने क्या कहा, aniline is weaker basis than ammonia. क्यों हो रहा है? क्योंकि जो लोन पेयर जो है अमोनिया, नाइट्रोजन के ऊपर की जो लोन पेयर है, this lone pair is actually इन्वॉल्व इन रेजोनेंस, और जब ये रेजोनेंस में इन्वॉल्व रहती है तब उसको वहाँ से निकालना थोड़ा सा मुश्किल होता है, और इसीलिए इसको वीकर बेस कहा जाता है, क्योंकि ये क्या है, एनिलीन है और ये अमोनिया है। अमोनिया तो कहीं पर इन्वॉल्व ही नहीं रहता, अगर वो इन्वॉल्व नहीं रहता है तो उसको क्या होगा, उस लोन पेयर को निकालना थोड़ा सा ईजी हो जाता है। क्लियर uh, हुआ? तो जब हम कंपैरिजन करेंगे तो इस बेसिस पे देखिए हमने दो जनरलाइजेशन किए हैं। फर्स्ट जनरलाइजेशन कि एलिफैटिक amines जो होते हैं ये स्ट्रॉन्गर बेसिस होते हैं अमोनिया से, एंड एनिलीन जो होता है ये वीकर बेस होता है अमोनिया से, राइट। इसी के साथ में और हमें कुछ जनरलाइजेशन स्टडी करने हैं वही अमोनिया के बेसिक नेचर से, और वो रहेगा हमारा एलिफैटिक amines के बीच में। तो वो क्या होता है ये मैं आपको बताती हूँ, जल्दी से थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं, उसके बाद में मैं आपको सब। अभी तक हमने दो जनरलाइजेशन देख लिए थे एलिफैटिक amines के, राइट। एलिफैटिक amines और अमोनिया में बेसिक कैरेक्टर में क्या डिफरेंसेस होते हैं वो अभी हमने देखा था। अब हम आते हैं हमारे थर्ड जनरलाइजेशन के ऊपर, और ये जो है ये one of the very important concept है बेटा, ध्यान से समझिए। इसमें क्या बोला हमने, हमने बोला है कि in aliphatic methyl amines, methyl amines the order of basic strength is secondary methyl amines ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होते हैं then primary and then tertiary. और इन इस सीरीज को एक्सप्लेन करने के लिए हमने क्या किया है, हमने ये तीन फैक्टर्स लिए हैं एक्सप्लेन करने के लिए। तो सबसे पहले हम मिथाइल अमाइन से स्टार्ट करते हैं। अब ये है हमारे पास में पहला मिथाइल अमाइन जिसमें, जिसका क्या हो जाएगा NH2। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अगर हम प्लस आई इफेक्ट की बात करें, उसके बाद में यहाँ पर देखिए ये हमारे पास में यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस तरीके से ये हो जाएगा सेकेंडरी हमारे पास में मिथाइल अमाइन हो जाएगा, और ये जो लिया हमने, ये लिया है हमने टर्शियरी मिथाइल अमाइन। क्या लिया हमने, टर्शियरी मिथाइल अमाइन लिया। अब आप तीनों में जब देखोगे तो यहाँ पर देखो बेटा, यहाँ पर एक मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पर दो मिथाइल ग्रुप है और यहाँ पर तीन मिथाइल ग्रुप है। इट मीन्स इस मिथाइल ग्रुप में क्या होता है, सबसे ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट होगा। क्या होगा, मोर प्लस आई इफेक्ट। इसमें सबसे ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट होगा as compared to this three. मतलब जिसमें सबसे ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट होगा वो ज़्यादा बेसिक होना चाहिए अकॉर्डिंग टू दिस वन। और इसीलिए इस सीक्वेंस में हम देखते हैं कि यहाँ पर टर्शियरी ग्रेटर होना चाहिए, उसके बाद में सेकेंडरी और उसके बाद में आता है प्राइमरी, राइट। ये हमारा सिचुएशन हुआ है मिथाइल amines में, याद रखिए। अब अब देखो, अब हम बात करते हैं स्टेरिक इफेक्ट की, है ना, या फिर स्टेरिक हिंड्रेंस भी हम इसको कहते हैं, हम इसको हिंड्रेंस वर्ड भी यूज करेंगे, हिंड्रेंस। अब देखो जब अगर हम स्टेरिक हिंड्रेंस की बात करते हैं तो क्या होता है कि जो ये प्राइमरी amines जो होता है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये जो प्राइमरी amines होता है, इन प्राइमरी amines में यहाँ पर एक बल्कि ग्रुप प्रेजेंट है। क्या है यहाँ पर, सिर्फ एक बल्कि ग्रुप प्रेजेंट है। अगर मैं बात करूँ हमारे टर्शियरी अमाइन की, तो टर्शियरी अमाइन में क्या होता है, तीन बल्कि ग्रुप प्रेजेंट है। ये क्या है, थ्री बल्कि ग्रुप प्रेजेंट है।
यहाँ पर थ्री बल्की ग्रुप प्रेजेंट है और जब ये तीन बल्की ग्रुप प्रेजेंट होते हैं किसी भी एटम के ऊपर तो वो क्या करते हैं, क्या क्रिएट करते हैं, वहां पर स्टेरिक हिंड्रेंस क्रिएट करते हैं। और स्टेरिक हिंड्रेंस होने की वजह से, इतने सारे बल्कि ग्रुप प्रेजेंट होने की वजह से वो क्या करते हैं, उनकी बेसिक कैरेक्टर जो है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। तो इसके बेसिस पे अगर आप देखोगे स्टेरिक हिंड्रेंस के बेसिस पे, तो प्राइमरी क्या होगा, प्राइमरी में सबसे कम स्टेरिक हिंड्रेंस होता है, इसीलिए वो क्या होगा, सबसे, हम कहेंगे यहाँ पर वो सबसे ज़्यादा बेसिक होगा और उसके बाद में आएगा सेकेंडरी और उसके बाद में आएगा tertiary on the basis of steric hindrance. अब देखो ये तो हमारे दो फैक्टर्स हो गए। अब हम वन बाय तीनों फैक्टर्स का स्टडी करके लास्ट में हम जनरलाइजेशन करेंगे, ठीक है। अब अब अगर हम बात करते हैं सॉल्वेशन इफेक्ट की, तो सॉल्वेशन इफेक्ट में क्या होता है बेटा, देखो जैसे कि ये अगर आर एन एच टू में, आर एन एच टू में मैंने जब एच टू के साथ में रिएक्शन करवाती हूँ तो ये बन जाता है आर एन एच थ्री बन जाएगा इस तरीके से, देखो आर एन एच थ्री। अब अगर कोई एक और एच टू मॉलिक्यूल आता है तो ये इसके साथ में हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेगा। देखो ये इसके साथ में क्या बना सकता है, हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है इस तरीके से। इस तरीके से ये हो गया हमारा प्राइमरी, ये हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। सेकेंडरी की अगर हम बात करें तो सेकेंडरी के सिचुएशन में क्या होगा, यहाँ पर दो ही हाइड्रोजन है, प्लस चार्ज आ जाएगा इसके ऊपर, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये ये सिर्फ और सिर्फ दो वाटर मॉलिक्यूल के साथ में क्या बनाएगा, ये दो वाटर मॉलिक्यूल के साथ में ही यहाँ पर यहाँ पर ये है सॉल्वेशन इफेक्ट वो दिखा सकते हैं ना, सॉल्वेशन इफेक्ट मैं बता रही हूँ। अब देखो यहाँ पर है, है यहाँ पर देखो हमने ये तीन अल्काइल ग्रुप ले लिए। अगर हमने तीन अल्काइल ग्रुप ले लिए हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ एक वाटर मॉलिक्यूल के साथ में ही इस तरीके से हाइड्रोजन बॉन्ड बना पाएगा। अब सॉल्वेशन इफेक्ट क्या होता है कि इस कैटायन को स्टेबिलाईज्ड होना है। ये जो कैटायन हुआ है ना, यहाँ से एक H प्लस लेके, यहाँ से H प्लस लेके ये जो कैटायन फॉर्म हुआ है, इस कैटायन को स्टेबलाइज्ड होने के लिए वो वाटर मॉलिक्यूल के साथ में बॉन्ड बनाते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, ये वाटर मॉलिक्यूल के साथ में ये ज़्यादा बॉन्ड बना सकता है, मतलब ये ज़्यादा स्टेबल हो सकता है। उसके बाद में देखो इसने कम बनाया और टर्शियरी ने तो और भी कम बॉन्ड्स बनाए हैं, ठीक है बेटा। तो आप जब इसके बारे में लिखेंगे, जब भी हम इसके बेसिक कैरेक्टर के बारे में लिखेंगे, तब हम कहेंगे कि जहां पर greater the solvation of cation more will be the tendency, और हम कहेंगे greater will be the solvation of cation, more will be the tendency of amine to change into cation by releasing the इलेक्ट्रॉन पेयर, ठीक है। तो इस बेसिस पे हम, अगर हम इस बेसिस पे देखें तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है हमारा जो टर्शियरी अमाइन जो होगा, टर्शियरी अमाइन जो होगा वो लिस्ट बेसिक होगा। तो इस बेसिस पे हमारा प्राइमरी अमाइन जो है, प्राइमरी अमाइन सबसे ज़्यादा बेसिक होगा, फिर सेकेंडरी और फिर आता है टर्शियरी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इन तीनों इफेक्ट को स्टडी करने के बाद में हम कुछ जनरलाइजेशन कर सकते हैं। वो जनरलाइजेशन हम क्या कर सकते हैं, आप यहाँ देख सकते हो बेटा कि ये देखो जो टर्शियरी, जो टर्शियरी अमाइन होता है, टर्शियरी अमाइन जो होता है, ये tertiary amine due to steric hindrance, due to solvation effect, ये क्या रहता है, लिस्ट बेसिक ही रहता है और इसीलिए इसको पुट किया गया है सबसे कम बेसिक में, ठीक है। कहाँ पुट किया गया है इसको, सबसे कम बेसिक में। अब हम बात करते हैं इन दोनों की। देखो इन दोनों की, अब अगर हम प्राइमरी की बात करें तो यहाँ पर देखो प्राइमरी जो है स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से तो सबसे ज़्यादा हो जाता है और यहाँ पर भी क्या होगा, सॉल्वेशन इफेक्ट में भी ज़्यादा होता है, ठीक है। बट जब अगर हम बात करते हैं सेकेंडरी अमाइन की, तो सेकेंडरी अमाइन में क्या होता है, सेकेंडरी अमाइन इन तीनों में जो है, जो है मैग्नीट्यूड जो रहता है तीनों का वो एक जैसा रहता है और इसीलिए ये क्या रहेगा, ये सबसे ज़्यादा बेसिक रहेगा और यही हम जो है ऑब्जर्व करते हैं हमेशा, ठीक है बेटा। और एक चीज़ हमें और याद रखनी है कि ये तो हुआ हुआ हमारा एक्वस सॉल्यूशन में। अगर हमारे पास में कोई नॉन एक्वस सॉल्वेंट है, नॉन एक्वस सॉल्वेंट है या फिर हमारे पास में गैशियस फेज है, देखो gaseous phase for methyl amines, आपको याद रखना है बेटा, फॉर मिथाइल अमाइंस, तो ये सीक्वेंस चेंज हो जाएगा क्योंकि उसमें सॉल्वेशन इफेक्ट नहीं रहेगा। और जब सॉल्वेशन इफेक्ट इसमें नहीं रहता है तब हम क्या कहते हैं, इसका सिंपल सा वो आता है कि tertiary then secondary and then primary, अगर कोई नॉन एक्वस सॉल्यूशन है तो, ठीक है। क्लियर हुआ ये। और ये हमें याद रखना है मिथाइल amines के लिए when they are in a aqueous solvent and when they are in a non aqueous solvent. और साथ में ही हमें एक चीज़ और याद रखनी है, एक चीज़ और याद रखनी है, जब हम इथाइल amines से बात करते हैं, जब हम इथाइल amines की बात करते हैं तो ये सीक्वेंस चेंज होकर हो जाता है, ये सीक्वेंस होता है यहाँ पर सेकेंडरी, देन टर्शियरी और देन प्राइमरी. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आप यहाँ देख सकते हो कि प्राइमरी में जब हम कंपेयर करते हैं, सिर्फ अब जब हम इन दोनों में कंपेयर करते हैं तो इसका प्लस आई इफेक्ट ज़्यादा था, इसीलिए हमने इसको फर्स्ट पोजीशन पे रखा है, ठीक है। तो जब वैसे ही आप जब इथाइल amines में कंपेयर करते हैं तो इथाइल amines में हमें ये सीक्वेंस जो है वो फॉलो होते हुए दिखेगा। तो जब भी आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं, आप NCERT में से पढ़ते हैं या फिर कोई भी क्वेश्चंस पढ़ते हैं, तब आप देखोगे कि इनको जो है हम इस तरीके से स्टडी कर सकते हैं। बेटा ये एसिडिक कैरेक्टर ऑफ amines पे एक क्वेश्चन डेफिनेटली रहता है, तो इसको ध्यान से पढ़िए और अगर कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। Thank you students and have a good day ahead.